नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाएँगे आम का Instant achar, जो बहुत ही चटपटा है और बन जाएगा आसानी से। तो यहाँ पे कुछ कच्चे आम लिए हुए हैं, आप यहाँ पे कोई भी आम ले सकते हैं और उसे पहले अच्छे से धो देंगे और उसके बाद उसे पोंछ देना है किसी टॉवेल से। और फिर इसके बाद जो पहले ऊपर वाला पार्ट है वो उसे पहले कट कर देंगे और छिलके के साथ में ही आम को पतले पतले टुकड़ों में कट कर लेंगे। इसे पतले पतले काटने में क्या होगा कि एक दिन में ही जो है अच्छा से बन जाता है, खाने लायक हो जाता है। पहले मसाला तैयार कर लेंगे, डालेंगे पैन पे एक थोड़ा सरसों, थोड़ा सा सौंफ डालेंगे उतनी ही मात्रा में और इसके बाद हम डालेंगे थोड़ा सा इसमें जीरा, एक चम्मच जीरा डाल रहे हैं। तो यहाँ पे थोड़ा सा साबुत धनिया है। तो मसाला आम के अनुसार ज़्यादा या कम कर लीजिएगा। और फिर यहाँ डालेंगे काली मिर्च, साबुत काली मिर्च डाल रहे हैं, थोड़ा सा मेथी डालेंगे, जो अचार की जो मेन मसाला होता है। उसके बाद तीन से चार यहाँ पे लाल मिर्च डाल दें, इससे कलर अच्छा आएगा। और इसे बस धीमी आंच पे हल्का सा चटकने तक हमें भूनना है, बहुत ज़्यादा इसे लाल नहीं करना है। और बस इसे देखिए तो गैस बंद कर देंगे, ठंडा हो जाएगा। बस ग्राइंडर जार में डाल करके इसे हमें बारीक जो पीस लेना है। तो हमारा देखिए मसाला तैयार हो गया। अब एक बड़ा कोई बर्तन लेंगे, उसमें एक कप क्रश किया हुआ लहसुन और अदरक लेंगे और इसी में डाल देंगे थोड़ा सा हल्दी का पाउडर, थोड़ा सा मिर्च का पाउडर और इसके बाद ले रहे हैं थोड़ा सा यहाँ पे हींग और इसके बाद थोड़ा सा अजवाइन डाल रहे हैं, थोड़ा सा कलौंजी डालेंगे और इसमें एक बड़ा कप जो है तेल को एकदम गर्म करके मस्टर्ड ऑयल और इसमें डाल देंगे। तो ये जो लहसुन अदरक है ना, अभी ही तुरंत में पक जाएगा, तुरंत ढक देंगे और इसे पाँच मिनट रहने देंगे और उसके बाद जो है ढक्कन हटा करके इनको यहाँ पे चला देंगे। तो इसे क्या मसाले जो है इसी में पक जाएँगे और इसके बाद जो हमने मसाले पीसे थे उन मसाले को हम इसमें डाल देना हमें और फिर इसे भी अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। तो गरम तेल में रहने से क्या होगा, मसाले यहाँ पे जो मसाले की जो अपनी खुशबू है वो अच्छे से मिल जाएगी और उसी में फिर हम डाल देंगे कटे हुए आम। मसाले में आम को अच्छी तरह से फिर अभी हमें मिक्स कर लेना है। ये अचार बनाने में क्या होता है कि हम 24 घंटे के बाद ही हम इसे अच्छे से खा सकते हैं। तो बनाना बहुत ही आसान है और जब भी हम अचार बना लेते हैं तो क्या होता है, जब खाना कुछ चटपटा नहीं लगता है, थोड़ा सा अचार साथ में हो तो खाने का मज़ा आ जाता है। अब हम ऊपर से डाल देंगे नमक और इसके बाद भी इसे हमें मिक्स कर लेना है। यहाँ पे आपको तेल लगेगा थोड़ा सा कम है, लेकिन अभी कोई ज़रूरत नहीं है और तेल मिलाने, क्योंकि जब ये दो चार घंटे रहेंगी ना तो यहाँ पे और तेल इसमें छोड़ देगा। देखिए अब यहाँ पे मैं छः सात घंटे के बाद का दिखा रही हूँ, तो साइड से तेल जो छोड़ दिया है। तो अभी इसमें क्या करेंगे कि हम एक दिन के लिए इसी बर्तन में रहने दिए। एक दिन के बाद जो है मसाला ने तेल छोड़ दिया, तब इसे किसी कांच के बर्तन में या मर्तबान में जो है इसे हम चेंज कर देंगे। स्टील के बर्तन में अचार नहीं रहने देंगे। तो ये अचार देखिए कितना टेस्टी लग रहा है, देख के खाने का मन करेगा। ये अचार एक हफ्ता आराम से रह जाता है। अगर इसको धूप में थोड़ा सुखा देंगे तो ये अचार और लंबे समय के रह जाएगा। तो ये अचार बनाना देखा आपने कितना आसान है और जब भी खाना खाएं थोड़ा सा अचार साथ में लेने से खाना का मज़ा बढ़ जाता है। तो उसके बाद हमारा अचार आपको कैसा लगा ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो आप भी अचार बनाइए और साथ में खाइए। Thank you so much for watching.